चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो आज मैं आपको ज़बरदस्त एक नाश्ते की रेसिपी बताऊंगी और बहुत ही क्विक ये रेसिपी बन जाती है। तो यहाँ मखाने ले लिए हैं मैंने एक कप। इसमें कोई मेजरमेंट नहीं है, आपको जो चीज़ पसंद है वो ज़्यादा लीजिए, जो नहीं पसंद है उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो मखाने को आपको अच्छी तरह से रोस्ट करना है। मखाने रोस्ट हुए कि नहीं उसे चेक करने के लिए आप एक मखाना ले लें और इस तरह से तोड़ के देखें। ये देखिए टूट नहीं रहा है, यानी कि ये अच्छी तरह से अभी सिके नहीं हैं। बिना तेल बिना घी के इसको सेकना है। ये देखिए अब टूटने लगा है ये। तो चलिए इसे निकाल लेती हूँ एक प्लेट में और इसी पैन में अब और इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे। यहाँ मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जैसे काजू है, बादाम है, कोकोनट के मैंने इस तरह से स्लाइसेस ले लिए हैं, ड्राई कोकोनट, और ये पंपकिन सीड्स है और ये है फ्रेंड्स खरबूजे के बीज। ये सीड्स हमें खाने चाहिए फ्रेंड्स रोज़, ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है हमारी बॉडी के लिए। तो यहाँ मैं सबसे पहले बादाम को थोड़ा हल्का सा रोस्ट कर लूँगी फ्रेंड्स एक से डेढ़ मिनट के लिए, विदाउट ऑयल विदाउट बटर कुछ भी हम यहाँ नहीं यूज़ करने वाले हैं अभी। और जैसे ही बादाम हो जाए एक से डेढ़ मिनट बाद आपको लगे तो हल्के हल्के फूल गए हैं, तब हम इसे निकाल लेंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी तीन चम्मच के करीब देसी घी। जी हाँ फ्रेंड्स, देसी घी ही डालेगा। जीरा डाल दिया है और सूखी हरी मिर्च डाल दी है। हरी मिर्च को कैसे सुखाना है, स्टोर करना है, मैंने ऑलरेडी बताया है, ज़रूर चेकआउट करिएगा वीडियो। और सूखे कड़ी पत्ते डाले हैं। दोनों चीज़ मैंने इसलिए ड्राई वाले डाले हैं कि इन केस अगर हमने इसे ठीक से फ्राई नहीं किया तो इसमें फिर मॉइस्चर रह जाएगा और हमारी सारी चीज़ सिल जाएगी। एक चम्मच मैंने इसमें सफ़ेद तिल डाल दिया है और डेढ़ कप के आसपास मैं इसमें ऐड कर लूँगी फ्रेंड्स मूंगफली। मूंगफली भी आपको आपके डाइट में शामिल करना चाहिए, या आप इस तरह से ये जो नाश्ता बता रही हूँ वो बना के खाए, बॉईल करके खाए, कैसे भी खाए, बट मूंगफली को भी आप आपके डाइट में रोज़ ही शामिल करें। इसके बाद जब मूंगफली हो जाए 80 परसेंट तक, तब आप इसमें बादाम ऐड कर ले, क्योंकि बादाम को हमने ऐसे ही रोस्ट किया था, तो घी नहीं डाला था तब। तो अब बादाम थोड़ा मोटा होता है तो उसको सिकने में टाइम लगता है, इसलिए बादाम को और एक से डेढ़ मिनट इसमें करेंगे मूंगफली के साथ। तो दोनों में ना इस तरह से क्रैक्स आने लगेंगी, आपको आवाज़ सुनाई देने लगेगी, तब आप इसमें काजू और दूसरे जो सीड्स है, पंपकिन सीड्स, खरबूजे के बीज और नारियल को इसमें डाल दें। आप इसमें आपके पसंद के जो ड्राई फ्रूट्स है वो ऐड कर सकते हैं। आप इसमें अखरोट को भी ऐड कर सकते हैं फ्रेंड्स, और मखाने को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि मखाने वैसे कोई खाता नहीं है, बट वो हमें खाना चाहिए, उसके भी बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स है, कैल्शियम से भरपूर होते हैं फ्रेंड्स। किशमिश डाल दिया है, किशमिश को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। जब आपको लगे सारी चीज़ें अच्छी तरह से रोस्ट हो गई है तब आप इसमें किशमिश डालें और किशमिश डालने के बाद 30-40 सेकेंड ही आप इसको मिला लें। चलिए ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से रोस्ट हो, हो गई है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करते हैं। तो मैंने हल्दी पाउडर आधा चम्मच डाल दिया है, नमक डाल दे स्वाद अनुसार। साथ ही में इसमें मैं डालूंगी चाट मसाला, जिससे बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा। होममेड चाट मसाला की रेसिपी मेरे चैनल पे ऑलरेडी है, ज़रूर देखिएगा।
काला नमक थोड़ा सा डाल दिया है, एक चम्मच मैंने पीसी हुई चीनी डाल दी है, ये ऑप्शनल है, और भुना जीरा का पाउडर डाल दे, इससे इसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और मखाने डाल दें और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से आप रोस्ट कर लें। फ्लेम अभी लो ही रखिएगा क्योंकि मसाले डाले हैं तो जल ना जाए, इसलिए सारी चीज़ें बेसिकली रोस्टेड ही है। अभी हमें बस इसे असेंबल करना है, यानी कि मसाले अच्छी तरह से कोट हो जाने चाहिए। गैस को ऑफ कर लिया है, इसे एक बड़े से प्लेट में मैं निकाल लूँगी और अब मैं इसे अच्छी तरह से मिलाऊंगी। फ्रेंड्स, ये नाश्ता सुबह आप एक मुट्ठी खा लो या जब भी आपको भूख लगे, वेट लॉस कर रहे हैं तभी भी आप ये ले सकते हैं। और घी में ही बनाइएगा फ्रेंड्स, इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। बच्चे नहीं खाते, अगर आप ऑफिस जा रहे हैं, आपके पास टाइम नहीं है, अटर पटर खाने से अच्छा इस टाइप का हेल्दी नाश्ता खाए जिसके सारे जो सीड्स हमने इसमें डाले हैं उसके भी बेनिफिट्स मिलेंगे। इसे एक एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके आप महीने भर भी रख सकते हैं, बट मैं कहूँगी थोड़ा सा बनाइए, फ्रेश फ्रेश बनाइए और फ्रेश फ्रेश खाइए। इसे बनाने में टाइम भी कम लगा है। देखिए कितनी अच्छी तरह से रोस्ट हुए हैं। ये देखिए बादाम अभी गर्म है, ठंडे होने के बाद ये और क्रिस्पी हो जाएंगे। कैसी लगी ये रेसिपी ज़रूर कमेंट करिए। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप डेफिनेटली आपको पसंद आने वाली है। तो आज मैं आपको मार्केट में मिलने वाला महंगा मिल्क पाउडर घर पे बनाना बताऊंगी, वो भी आसान तरीके से बिना प्रिजर्वेटिव के। तो यहाँ मैंने नॉन स्टिक पैन ले लिया है और आधा लीटर फुल क्रीम अमूल का दूध ले लिया है। तो मैं आधा लीटर तो लिया है, मुझे थोड़ा कम लग रहा है, तो मैं घर पे बचा हुआ थोड़ा सा दूध बचा है वो भी मैं इसमें ऐड कर लूँगी, यानी ये टोटल हो गया साढ़े सात सौ एम एल दूध। तो अब नॉन स्टिक लेंगे फ्रेंड्स तो आपका वेस्टेज ज़ीरो होगा, तो अगर है तो नॉन स्टिक में ही आप इसे बनाइएगा। अब दूध को अच्छी तरह से हमें उबालना है। ये देखिए उबाल आ चुका है और इसमें जो मलाई आई है वो हमें अंदर ही डालते जाना है और दूध को जैसे हम पकाते हैं रबड़ी के लिए उसी तरह से इसे पकाते जाना है। हाई फ्लेम पे कंटिन्यूसली चलाते हुए अगर आप करेंगे तो 10 मिनट के अंदर आप घर पे मिल्क पाउडर बना सकते हैं। तो ये देखिए मैं इसे मिला रही हूँ अच्छी तरह से और कितना गाढ़ा हो चुका है ये, और सारी जो मलाई है इसके अंदर ही हमें ऐड करते जाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये इस तरह की कंसिस्टेंसी हो गई। बहुत लोगों ने मुझे पूछा था कि मावा घर पे कैसे बनाते हैं, तो मावा भी इसी तरह से बनाते हैं। मावा से एक स्टेप पहले ही हम इसे निकाल लेंगे मिल्क पाउडर बनाने के लिए। अगर आप मावा बनाना चाहते हैं तो इसे कम्प्लीटली ड्राई कीजिए फ्रेंड्स। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ा सा ये लूज़ है, बहुत ज़्यादा नहीं। बस अभी इसी टाइम पे आपको गैस को ऑफ कर लेना है और चलिए इसे सेट करना देख लेते हैं कैसे करना है। तो मैंने इसे ले लिया है गैस से नीचे और चलिए इसे सेट करने के लिए हम ले लेंगे फ्रेंड्स यहाँ स्टील की प्लेट। इसको ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है, कोई ऑयल घी कुछ लगाना नहीं है, क्योंकि ये जो हमने बनाया है इसके अंदर ऑलरेडी मलाई है, तो मलाई में अपना घी होता है फ्रेंड्स, तो इसलिए हमें कुछ ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है। इसकी पतली सी लेयर हम लगा देंगे ताकि ये अच्छी तरह से सूख सके, जल्दी से सूख सके। इनफैक्ट एक ही दिन में ये सूख जाता है फ्रेंड्स। फैन के नीचे सुखाइए, धूप आ रही है धूप में भी सुखा सकते हैं आप।
तो ये देखिए, मैं इस तरह से स्पेचुला से इसे दबाते जा रही हूँ और ये स्पेचुला पे बिल्कुल चिपकता नहीं है फ्रेंड्स। तो मुझे तो ये सिलिकॉन वाला स्पेचुला बहुत पसंद आया। दो प्लेट में मैं यहाँ लगा रही हूँ। ये देखिए, कढ़ाई में बिल्कुल भी कुछ नहीं बचा है, तो दो प्लेट मैंने यहाँ लगा दिया है। अब ये देखिए, इस तरह से आपको पतली लेयर लगानी है तो दो प्लेट में लगाइए या बड़ी सी थाली में लगाइए। अब इसे सूखने के लिए आप छोड़ दें तीन से चार घंटे के लिए। तीन से चार घंटे हो चुके हैं फ्रेंड्स और ये देखिए ऊपर की लेयर थोड़ी ड्राई हो चुकी है। तो अब आप क्या करें, पलटा ले लें और इस तरह से स्क्रेप करें और इसको उल्टा कर ले। इस तरह से करने से ये जल्दी से सूख जाएगा फ्रेंड्स। नीचे के साइड जो थोड़ा अगर गीला होगा तो वो भी सूख जाएगा, क्योंकि हम इसे स्टोर करने वाले हैं और कोई प्रिजर्वेटिव नहीं यूज़ करने वाले हैं, तो इसको अच्छी तरह से सुखाना ज़रूरी है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप इसे पलट लें। चाहे आप धूप में सुखाएँ, थोड़ा अगर धूप आ रही है तो धूप में सुखाएँगे तो और जल्दी सूख जाएगा, या फ़ैन के नीचे भी आराम से ये सूख जाता है फ्रेंड्स। तो मैंने दोनों को पलट लिया है। अब फिर से मैं तीन घंटे के लिए इसे फ़ैन के नीचे छोड़ने वाली हूँ और मिलती हूँ आपसे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये एकदम ड्राई हो चुका है। ये देखिए एकदम पापड़ की तरह हो चुका है। ये देखिए मैं इसको मिला लेती हूँ और प्लेट पे आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं लगा है, क्योंकि मलाई का अपना घी है तो इसलिए। और ये देखिए एकदम पापड़, ये देखिए टूट रहा है। ये देख सकते हैं आप कितने क्रिस्पी हो चुका है ये। अब चलिए इसको हम कैसे बनाना है ये भी देख लेते हैं। तो इसको अब मैं मिक्सी जार में ले लूँगी और इसका फाइन सा पाउडर बना लूँगी। ये देखिए बहुत ही आसान ये रेसिपी है, मार्केट में सच में बहुत महँगा मिलता है और इसमें फुल प्रोटीन होता है फ्रेंड्स। तो ट्रैवलिंग पर्पज़ के लिए मुझे मिल्क पाउडर बहुत पसंद है। इनफैक्ट इंस्टेंट रेसिपीज़ के लिए भी हम मिल्क पाउडर यूज़ करते हैं काफ़ी ज़्यादा। तो मैंने इसे पीस लिया है। ये देखिए, आप चाहे तो इसी तरह से इसे स्टोर कर सकते हैं। Non sweet unsweetened milk powder जो बोलते हैं वो यही है फ्रेंड्स। बट मैं आपको मार्केट जैसा बता रही हूँ तो मैं इसमें थोड़ा शुगर ऐड करूँगी। शुगर ऐड करने से इसका, इसमें जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर है वो भी ख़त्म हो जाता है फ्रेंड्स, और शुगर एक प्रिजर्वेटिव का भी काम करता है और इसकी क्वांटिटी भी बढ़ जाती है। मार्केट में तो टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट ही मिल्क पाउडर होता है और बाकी तो शुगर ही होता है। घर पे हम इस तरह से साफ तरीके से बना सकते हैं। तो देखिए शुगर ऐड कर लिया है। इसके बाद मैं एक बार और पीस लूँगी, तो आप भी पीस लीजिएगा ताकि अच्छी तरह से दोनों ब्लेंड हो जाएं। तो एक बार बस चला दीजिए। ये देखिए मिल्क पाउडर हमारा घर पे बनके रेडी है और जो दूसरा है उसको भी मैं मिक्सी जार में लेके पीस लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सुबह मैंने दूध रखा था और शाम तक मुझे मिल गया है मिल्क पाउडर। है ना, ये बहुत ही आसान रेसिपी। मार्केट में मिल्क पाउडर बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है। ये साढ़े सात सौ एम एल दूध से मुझे दो सौ ग्राम से 230 ग्राम के आसपास मुझे ये मिल्क पाउडर मिला है। और ज़्यादा शुगर ऐड करूँगी तो और इसकी क्वांटिटी बढ़ जाएगी। फ्रेंड्स, ये मिल्क पाउडर को आप स्टोर करके रख सकते हैं महीने भर तक के लिए। एयर टाइट कंटेनर में भर के इसको फ्रिज में ही रखिएगा। मार्केट वाले इसमें फ्रेंड्स कॉर्नफ्लावर ऐड करते हैं तो आप एक से डेढ़ चम्मच इसमें ऐड कर सकते हैं अगर आपको एकदम फ्री फ्लोइंग चाहिए। मुझे ये कंसिस्टेंसी परफेक्ट लगती है, मैं यहाँ कॉर्नफ्लावर नहीं ऐड कर रही हूँ। वैसे कॉर्नफ्लावर घर पे कैसे बनाते हैं उसका भी टिप मेरे चैनल पे है, देखना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं आपको उसका लिंक दे दूँगी। और एक बात बताना चाहती हूँ कि मिल्क पाउडर और डेयरी वाइटनर दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं फ्रेंड्स। मिल्क पाउडर ऐसे बनाते हैं जैसे मैंने आपको बताया, और डेयरी वाइटनर गाय के दूध का लिक्विड प्लस इसमें बहुत सारे ऑयल और ट्रांसफैट मिलाए जाते हैं तो वो थोड़ा अनहेल्दी होता है। और जो डेयरी वाइटनर है वो ब्रिवरेजेस, कॉफ़ी और चाय के लिए यूज़ होता है। और ये जो मिल्क पाउडर है ये आप मिठाई, कोई रेसिपी, इस केक वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। और इसमें प्रोटीन और कैल्शियम ज़्यादा होता है डेयरी वाइटनर के कंपैरिजन में। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से हमने घर पे साफ़ तरीके से मिल्क पाउडर बनाया है। कैसी लगी आपको ये मिल्क पाउडर की रेसिपी ज़रूर कमेंट करिएगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की Amazing Tips? कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। कोई भी फीडबैक हो, सजेशन हो या रिक्वेस्ट हो तो मुझे ज़रूर लिख के भेजेगा। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ तो एक लाइक कर दीजिएगा। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको पसंद आई होगी। इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छे वीडियो बनाने के लिए। शेयर कीजिएगा आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे। सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Till then take care, bye bye.